कुसर क्लासेज आज हम करने वाले हैं सेकंड चैप्टर रिलेशन और फॉक्षन की फिर्स्ट एक्सराइज का सॉल्यूशन तो देखी अपना फिर्स्ट क्या है इफ हमें दो ordered pairs जो हैं वो equal दिये गए हैं first ordered pair का first element क्या है हमारे पास x by 3 plus 1 और second element है y minus 2 by 3 और दूसरे ordered pair में 5 by 3 और 1 by 3 उसके elements हैं अब क्योंकि हमें यहां पर यह दोनो ordered pairs जो हैं आपस में equal दिये गए हैं और हमें इनके क्या values निकालनी हैं x और y की values को find out करना है तो ऐसे condition में देखिए दोनों ordered pairs equal होना सिर्फ तभी possible है जब इनके corresponding elements आपस में कैसे हों equal first, first के equal हो, second, second के equal होना चाहिए ठीक है, so हम अपना जब solution स्टार्ट करेंगे so सबसे पहले तो हम given ही बताते हैं, given क्या है हमारे पास x by 3 plus 1 and y minus 2 by 3 is equal to 5 by 3 and 1 by 3 so अब हम करेंगे comparing का काम so comparing the corresponding elements corresponding elements of equal sets equal sets के हमारे पास जो corresponding corresponding का मतलब है first को first के साब compare कर रहे हैं और second को second के साथ तो compare का मतलब फिलाल हम equal में लेकर चल ले हैं so यह किसे को imply करेगा कि x by 3 plus 1 किसके equal हो जाएगा 5 by 3 k and second element y minus 2 by 3 किसके equal हो जाएगा second element 1 by 3 k equal अब हम इनको simply x और y के लिए find out कर सकते हैं ठीक है, simplify करते हैं तो पहले 1 को shift कर लेते इधर इधर क्या हो जाएगा x by 3 is equal to 5 by 3 minus 1 चले पहले इसको solve कर लेते इधर यह हमारे पास आ जाएगा यह से तो 5 minus 3 2 by 3 दोनों का denominator सेम है हमारे पास देखी x की यहां से क्या value आ रही है 2 आ रही है and इधर हम y को continue कर लेते है इस minus 2 by 3 उधर जाकर हो जाएगा plus 2 by 3 ठीक है, so अब इसका भी अगर हम l सेम ले तो 3 उपर 1 plus 2 3 by 3 बन रही है, तो यह भी आपस में cancel होकर हमारे पास y की क्या value आ रही है 1, तो यह देखी है हमारे पास x और y की values आ रही है ओके, so second question क्या है, if the set a has 3 elements, a set में 3 ही element है and the set b is 3, 4, 5, 3 और 4 और 5 उसके elements है then find the number of elements in their cartesian product, तो उसके cartesian product में कितने number of element होंगे हमें वो find out करना है, so देखे, यहाँ पर हमें क्या given है, since a has 3 elements and b has the elements 3, 4, 5 so the number of elements को हम इस तरह से denote करते हैं, यह क्या represent कर रहा है, number of elements of set a यह चीज़ हम first chapter में सीख कर आ रहे थे, तो इसमें कितने है, 3 and in the same way number of element of set b is also 1, 2 and 3 3, अब हमें क्या लेखे चछलना है, अब हमें find out करना है, number of elements of their cartesian product, क्योंके cartesian product में कितने number of element होंगे, तो इसका हमार पॉर्मूला है कि उनके अलग- rapidement means जितने number of elements है अंको हम आपस में क्या घरने, product करने, तो हमारे पकास उतने ही number of elements आएंगे जितने Cartesian product में होंगे तो इनके number of elements कितने हैं 3 और B के भी 3 तो total कितने आगए 9 तो हम जिस वे में question पूछा गया था उसी वे में answer कर सकते हैं therefore the number of elements in A cross B is 9 कि A cross B में कितने number of elements होंगे 9 elements होंगे थर्ड question देखिए if G set में हमें 7 और 8 elements दिये गए हैं H set में 5 4 और 2 elements हैं so हमें G और H का Cartesian product और फिर H का Z के साथ Cartesian product find out करना है so देखिए start करते हैं हमें G क्या given है 7 8 and H में हमें elements given है 5 4 and 2 so पहले हम G cross H find out करते हैं Cartesian product of G to H तो इसके elements कैसे होंगे यह खुद एक set होगा elements कैसे होंगे order pairs में हां तो order pair के हम क्या करेंगे left side में क्या है G तो order pair में भी जो दो element आएंगे उनमें पहला element G का होगा और दूसरा element H का होगा ठीक है यही rules होते हैं तो देखिए 7 को हम एक एक करके इन सभी के साथ relate करते हैं तो पहले 7 को 5 के साथ relate किया तो उनका order pair बन गया फिर 7 को 4 के साथ करते हैं फिर 7 2 के साथ हो गया तो 7 की हर एक के साथ एक तरह से relation हमने यहां 100 कर दी किसकी form में ordered pair की पेर की form में ठीक है अब 8 को इसी तरह से करते हैं तो 8 5 8 4 8 2 और जितने भी ordered pairs बने हैं इन सभी कोंकिस में close कर लें इस सेट के bracket में तो यह हमारा क्या क्या गया Cartesian product of G cross H इसी तरह से हम H cross G भी निकाल सकते हैं अब क्या होगा कि ordered pair में पहला element किसका होगा H का और दूसरा element G का तो अब हम 5 से start करेंगे ठीक है फिर 5 को पहले G के element के साथ relate करते हैं पहले 5 7 के साथ relate हो गया फिर 5 8 के साथ relate हो गया इसी तरह से अब 4 की बार ही आए रहे 5 साथ सोरी 4 साथ और 4 8 फिर 2 2 को भी 7 और 8 के साथ रिलेट करते हैं साथ दो आठ अगे सो इनको भी हमने सैट की फॉर्म में कवर कर लिया तो यह हो गए हमारे दोनों काटेशन प्रोड़क्त आप नोटिस करेंगे क्योंकि ओडर पे और डिफरेंट होते हैं तो इनसे बनने वाले जो हमारे पास काटेशन प्रोड़क्त है वह सैट भी अनिकुल ही होगा वह आपस में एकुल नहीं है ठीक है ओके सो फॉर्ट को देखिए स्टेट वैदर इच उसको हमें सही करना है मेंस स्टेट्मेंट देखी क्या हैняя में अहोगि लाकिन पर इसमें हमारे पास कितने अलिम Soumen क्या यानि कि टोट रोग्र kangler प्रोड़क्त में कैमें बनने तो यानि हमारे पास दो गलत है तो यह directly पहचान है कि यह statement गलत है जब हम अपना solution स्टार्ट करेंगे तो starting ही हमारी किस्से होगी false, की statement false है अब हम लेकर चलते हैं as a set, a तो नहीं है, p set है so p is mn and q set is nm then their cross product क्या होगा, हम actual बना के बताते हैं तो देखे, क्योंकि p left में है so first letter, किसका होगा हमा आपास first element p k होंगे so m से start करते हैं m को पहले n से और फिर वापस m को इसके second element m से किया देगा अब p के second element के बारी है n इसको भी हम n से करेंगे और फिर n को इसके second element m के साथ, और इनको कर देते हैं close, देखे, total ये four elements यहाँ पर होने चाहिए थे ठीक है, तो ये हमारी क्या हो गई correct statement हो गई, second if a and b are to non empty set then a cross b, यानिका उनका cartesian product है, is also a non empty set अब्वेसी बात है ये तो होगा of ordered pair xy, ठीक है such that, कि जो first element यानिकी x, वो किसको belong करेगा a को, यानिकी जो first element हो किसके element होगा a का, and जो second element हो किसके element होगे b के, तो ये बिल्कु सही है देखे, first element left वाले set का होना चाहिए, second element right वाले set का होना चाहिए तो ये complete statement जो है वो हमारे पास क्या है true, तो हमें इसको correct करने की जोती नहीं है क्योंकि ये already correct है, ठीक है तो हमारे answer सिर्फ इतना हो जएगा third, third part देखते हैं third part में देखे, if a set में one two element है, b set में three four element है, then cartesian product of set a, and b intersection phi, यानि कि ये empty set की, जब हम किसी set के साथ intersection करते हैं तो हमारे पास result क्या आता है, फिर से empty set अब आप किसी भी set को empty set के साथ cross product करोगे तो result क्या आएगा, वो फिर से empty ही आएगा, जब हम किसी खाली set के साथ क्या relation बनाएगे, कोई भी relation नहीं बनाएगी है ना, तो phi यानि कि ये statement जो है, वो एक तरह से हमारे पास क्या है, true आप यहाँ पर इस तरह से भी बता सकते हो as, b intersection empty set दोनों का intersection क्या होगा empty set होगा, है ना, अब हम इसको लेकर चलें कि a का Cartesian product b intersection 5 के साथ करें तो हम यहाँ पर इसके ज़गे क्या लेख सकते हैं 5 और एक empty set और एक non empty set दोनों का Cartesian product क्या होगा वो भी एक phi ही होगा फिक्स कोस्चन देखिए हमारे पास एक set दिया गया है जिसमें दो यह element है minus 1 and 1 और हमें उनका Cartesian product निकालना है तीन sets के बीच में ठीक है, set वही repeat हो रहा है तो देखिए हम किस तरह ऐसे स्टार्टिंग कर सकते हैं पहले तो वही वही mention कर देंगे कि क्या हमें given है minus 1 and 1 हमें given है अब हम यह लिख सकते हैं we know that A cross A cross A इसको हम ऐसे निकाल सकते हैं associated property की help से कि हम पहले किसी एक particular portion पर काम कर लेते हैं और फिर उसको बचे हुए portion के साथ compare कर लेंगे complete कर लेंगे ठीक है so हम पहले दो सेट के बीच का Cartesian product नहीं कालते हैं so now A cross A क्या हो जाएगा तो देखे पहले हम first element ऐसा कर लेता है देखे इसको समझने में अगर confusion हो रहे है इसी को इसी के साथ element में तो आप यह कर सकते हैं इसको दुबारा से एक rough portion में फिर से लिख लिए माइनस वन एंड वन ठीक है एक rough से इनको किस तरह से अरेंज करें फिर से अब हमारे पास जो elements बनेंगे वह elements actual में क्या होंगे इन तीनों को combined portion होंगे order pairs की form में नहीं cover किया जाएगा क्योंकि हमें यहां पे तीनों का एक 80 Cartesian product दिखाना है तो एक order triplet बोला जाता है तो यहां थोड़ा आपको ध्यान रखना है अब हम क्या करेंगे minus 1 को minus 1 minus 1 के साथ relate करते हैं minus 1 minus 1 minus 1 तो order triplet दिखाना आपको फिर कॉमा अब इस minus 1 की relation सभी के साथ नहीं हुई है तो एक के करके पहले सभी के साथ दिखा देते हैं so minus 1 को अब इनके साथ देखे क्या है minus 1 and 1 फिर से minus 1 को अब इनके साथ 1 और minus 1 फिर minus 1 को 1 और 1 के साथ बचे हुई के साथ ठीक है अब minus 1 से हम इन सभी के साथ काम कर चुके हैं अब हम 1 को पिर से सभी के साथ रिलेट करेंगे सो माइनस वण माइनट फिर से इनके साथ यह देगी तो इस तरह से आप इसको क्या कर सकते हैं यह वार से हमारे पास किसके एक वद है एके ही equal आएगा ठीक है तो जितने हमारे पास सेट काटेशन प्रोड़क्त में तो उतने ही ordered elements हमारे पास आ जाएंगे तो यह क्या बन गया order triplets बन गई यह ओके six question देखिए six question हमारे पास क्या है एक Cartesian product दिया गया है प्रोड़क्त के हमें चार elements दिये गए हैं हमें यहां से ए और बी सेट के elements को find out करना है अब मैं पता है कि जो first set होता है left side में जो set है उसके elements first को में से पहले लिखे जाते हैं और जो right side को set है उसके element हमारे पास को में के बाल यानि की second element होते हैं तो हम यहां पर किसर ऐसे starting कर सकते हैं सबसे पहले तो हम अपना वही given को mention करेंगे कि हमें क्या given है a cross b इसमें क्या क्या element है a x a y b x by ठीक है यह इसके set हो गए तो अब हम यह बता सकते हैं now a क्या है a is the set of all first elements first elements and b is the set of all second elements किसके हैं है a second elements of ordered pairs ordered pairs of Cartesian product है जो Cartesian product है उसके जितने भी ordered pairs है उनके first element किसके set के हैं ए सेट के हैं और जो तो second element है, वो कि set के belong कर रहे हैं, वो B set को belong कर रहे हैं, तो यहां से हम अराम से A set के elements को देख सकते हैं, तो जीकि A, A, कोई repetition में आ रहा है, तो हम already first chapter में पढ़ के आ चुके हैं, माली जी अगर हम सिर्फ first element को छाटें, तो इस तरह से आएंगे उस अभी, लेकिन हमें पता है कि किसी भी element को repetition में so नहीं किया दा सकते हैं, तो हम उनको single time ही लिखते हैं, तो A set में कितने element हैं, दो यह element हैं, एंड इसी तरह से B set में, B set में देखे, X, Y, X and Y, तो उसमें X और Y elements हो गरे, तो इस तरह से आप किसी भी Cartesian product से, उनके जो दो sets हैं, उनके elements को separate कर सकते हो, जो first element ह होंगे, वो किसे होंगे, left वाले set के, और जो second element है, वो किसको belong करेंगे, वो right side को belong करते हैं, चलिए 7th question देखते हैं, left A, B, C and D, हमें 4 set दिये गए हैं, और हमें 2 parts में कुछ given हैं, जिसको हमें verify करना है, तो चलिए first part से start करते हैं, solution part 1, देखे, इसमें हमें left side और right side given हैं, और left side में हमें B और C का intersection का Cartesian product करना है, A के साथ, और यहाँ पर A, B का Cartesian product और फिर AC के Cartesian product में common find out करना है, कि क्या common है, तो जिस इस चीज की requirement है, पहले उन सभी को complete कर रेते हैं, फिर left और right side को लेका चलते हैं, ठीक है, देखे, एक तो हमें B intersection चाहिए, so B intersection C find out करते हैं, so B में क् 2, 3, N, 4, intersection C, C में 5 और 6 है, अब आप खुदी देखें कि क्या दोनों में कुछ common है, कुछ भी नहीं है, तो ऐसी condition में क्या आ गया, एक empty set आ गया, जब उनमें कुछ भी common नहीं है, तो अब अगर हम इनके Cartesian product भी find out कर लेते हैं, या separately भी निकाला जा सकते हैं, इनको, ठीक है या चलिए find out करी लेते हैं, A cross B, A cross B हमारे पास क्या है, क्या हैगा, देखें, A के element 1, इसको B के element के साथ relate करना है, तो ये 1, 1 के साथ आ गया, 1, 2, 1, 3, 1, 4, चीक है, अब 2 को 1, 2, 3, 4 के साथ relate करते हैं, तो 2, 1, 2, 2, 2, 3, and 2, 4, तो ये आगया हमारा A cross B, इसी तरह से A cross C B find out कर लेते हैं, तो A के element को 5 और 6 के साथ करते हैं, तो 1, 5, and 1, 6, फिर 2 को 2, 5, and 2, 6, अब अब अपनी left side स्टार्ट जाते हैं, देखें, left hand side क्या है, A cross B intersection C, तो A set के हमारे पास दीखें, 1, 2, और हमें cross product करना, इसका किसके साथ B intersection C, जबकि B intersection C क्या है, एक empty set, और बिल्कुल same condition, अभी हम थोट देर पहले भी करके आ रहे थे, उसमें भी क्या है कि एक empty set को किसी non empty set के साथ partition product करते हो, तो अब result क्या आता हमें साथ, एक empty set ही आता है, ठीक है, तो left hand side के और हमारी empty, अब right hand side और देखते हैं, कि right hand side में क्या result आ रहे हैं, तो right hand side में हमें इन दोनों का intersection find out गरना है, तो उसको देखाते हैं कि A cross B intersection A cross C, तो अब खुद ही देखिए, इन दोनों में क्या common आ रहे हैं, यहां one five है, तो क्या one five है, नहीं है हमारे पास one six भी नहीं है, two five, two five भी नहीं है, two six, two six भी नहीं है, कि A cross C, इसका तो set बनेगा, वो हमें यह दिखाना है कि वो subset है, B cross D के साथ, okay, so एक एक करके इन दोनों को find out करते हैं, A cross C, so A में हमारे पास one है, और C में five और six है, तो one five, one six, then two five and two six, तो यह आगे हमारे पास A cross C, फिर हमें जरूरत है B cross D की, so B cross D देखते हैं, so B के element है, one, two, three, four, और D के element है, five, six, यानि कि total हमारे पास, यह चार और चार, total हमारे पास 16 elements बनाने पड़े हैं, चलिए देखते हैं, so one five, one six, one seven, one eight, आप two को लेकर चलते हैं, two five, two six, two seven, two eight, in the same way, three five, three six, three seven, three eight, then four five, four six, four seven, angle four eight, तो यह हमारे टोटल आ गए 16 elements, अब हमें यह देखना है कि क्या यह इसका subset है, फिलाल verify करना तो पाना चाहिए, तो हमें यह देखना है, देखे, one five, क्या यह है, बिल्कुल है, one six, one six भी है, two five, यह देखे, two five भी element है, और two six, two six भी है, तो हम यह कह सकते हैं, as all the elements of a cross c are also the elements of b cross d, therefore, a cross c is a subset of b cross d, तो किसी को किसी का subset होने के लिए क्या होना चाहिए, कि उस set के सारे element दूसरे set में भी लाई करने चाहिए, जैसे कि यहां हम देख रहे हैं, एच question देखे, let a and b, दो set दिए गए हैं, सबसे पहले हमें उनका Cartesian product बताना है, फिर बताना है कि how many subset will their Cartesian product have, कि Cartesian product के भी कितने subset होंगे और फिर हमें उनकी लिस्ट भी बनानी है, ओके, सबसे पहले तो हम Cartesian product निगाल, so given क्या है हमें, a set इसमें 1,2 element है and b set जिसमें 3 और 4 element है, सो इनका Cartesian product क्या हो जाएगा, 1,3, 1,4, 2,3, 2,4, ओके, अपना first question हो गया है, अब second है कि how many subset will Cartesian product have, अभी देखे कि अगर हमें simply यह पता करना है, इससे समझते हैं कि हमारे पास एक set है जिसमें 2 element है, हमें यह पता करना है कि इसके कितने number of subset होंगे, तो वो चीज़ हम already fourth chapter में पढ़के आये थे, उसके लिए हम क्या करते हैं, उनके two की power में वो number of elements रखते हैं, तो वो हमें क्या provide कराता है, नमबर of subset यह हमें number of subset provide कराता है, तो simply अब यहां पर देखें, यहां मारे पास कितने element है, इस Cartesian product में, four elements हैं, तो यानि कि इसके number of elements के लिए हम क्या करेंगे, two raised to power four कर देंगे, तो हम यहां लिख सकते हैं, now number of subset of a cross b, किसके equal हो जाएगा, two raised to power four, या उससे पहले आप यहां पे एक चीज़ और बताएं कि a cross b में total number of element कितने हैं, total number of element four है, one, two, three and four, ताकि उसी की help से हम यहां पे power mention करें, तो यह कितना हो गया, 16 हो गया, तो यह आगया हमारा second answer, अब हमें third क्या करना है, इन सभी को list out करना है, ठीक है, तो just list बनानी है, उनका set मी बनाना है, तो क्या क्या हो जाएगा, एक तो देखे सबसे पहले five, five क्या होता है, हर set का subset होता है, हना, तो अब हमें इन सभी से subset बनाना है, तो देखे पहला one three लिया, इसको भी set की form में convert करना पड़ेगा, subset है तो कम से कम set ही, फिर one four, इसको भी ordered pair, क्योंकि इसके element ही ordered pair की form में है, तो इस चीज का खुड़ा ध्यान रखेंगे, फिर two three, two four, फिर अब देखे, single single को use कर चुके हैं, अब pairs wise इनका combination में आते हैं, तो देखे, one three, one four, one three, one four, then one three का two three के साथ, one three, two three, then one three, two four, one three, two four, तो one three की सभी के साथ एक एक pair बन चुका है, अब one four का use करते हैं, तो one four, two three, then one four, two four, ओके, यह भी हो गया, two three की, two four के साथ करते हैं, two three, two four, और क्या रहता है, I think यह हो गए, और यह आप इससे भी पैजान कर लेजिए, कि हमारे पास क्या है, एक वैसे अब three three का use करेंगे, ठीक है, जैसे one three, one four and two three, यहां गया, तीन का, अब first, second और fourth का use कर लेते हैं, one three, one four and two four, ओके, first, second, third हो चुका, first, second, fourth हो चुका, अब हम second, third और fourth भी करते हैं, so one four, two three, two four, अब हम लेकर चलते हैं, यह यह पे रहता है हमारे पास, देखें, first, third और fourth, so इसका भी एक use कर लेते हैं, first, one three, third, two three, fourth, two four, अब चारों का, देखें, तीन पे सभी पे काम हो गया, अब चारों को, हम कहते हैं कि हर सैट खुद का भी सब सैट होता है, वही, इसी वज़ए से, तो one three, one four, two three, two four, यह आगे हमारे पास, तो अब confirm करने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि जितने नंबरों सब सैट है, कितने हैं, 16 है, तो इनको count करके देख लिजिए, अगर इसमें कोई कम है, तो यह hint मिल जाएगा कि हम यहाँ पे कुछ ना कुछ missing है, तो देखे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, and sixteen, यह complete है, तो यह हमने क्या बना दी, list कंस्टर कर दी, तो इसमें हमारे पास total three question थे, क्या, सबसे पहले तो Cartesian product निकालना, फिर उसके number of sub-sets पता करने हैं, direct, और फिर उनको list out भी करना है, ninth question देखे, क्या है, let A and B be two sets, such that, कि number of element of A, three, and number of element of B is two, हमें given है, और हमें यहाँ पर यह दिया गया है, कि अगर x1, y2, and z1, यह Cartesian product के elements हैं, are in Cartesian product, then find A and B, और यह बताया गया कि x, y, z, जो हैं, वो different elements हैं, इन में कोई equality नहीं है, ठीक है, so starting हम उसी दर ऐसे करेंगे, कि given के बारे में बताया जा सकता है, क्या क्या given है, number of element of A is three, and the number of element of B is two, और यहां हम यह कह सकते हैं, कि x1, y2, and z1, किसको belong कर रहे हैं, a cross, b, उसके element हैं, तो हम उसको इस तरह से डिख सकते हैं, कि वो उसको belong कर रहे हैं, ठीक है, so अब हम यहां पर देख सकते हैं, as a is the set of all first elements, and B is the set of all second elements of ordered pairs, ordered pairs of A cross B, A के element क्या है, first element हो जाएंगे, ओके, और B में, so it is clear, so it is clear that, कि A set के element कैसे होगे, A set में कितने element हैं, three, तो यहां पर जो ordered pairs हैं, देखे, उनके जो first element है, वो किसके element होंगे, A के, so A में क्या क्या आगए, x, y, z, and B, B में क्या क्या आगए, B में देखे, second element, second element में one, दो बार repeat हो रहा है, लेकिन लिखा तो single time ही जाएगा, so उसके element हो गए, one and two, तो देखे, B के कितने number of element है, two, यह भी confirm हो गया, A में three, three भी confirm हो गया, ओके, so exercise का last question देखे, क्या है, the Cartesian product A cross A, यानि कि किसी set का उसी के साथ Cartesian product लिया गया है, has nine elements, among which are found minus one, zero, and zero, one, उन nine में से हमें कोई दो set, sorry, दो order pairs दिये गए हैं, ओके, यानि कि वह उनके elements है, so find the set A, A set भी हमें बताना है, और remaining elements भी बताने हैं इसके Cartesian product के, nine में से हमें दो दिये गए हैं, बचे हुए, साथ और find out करने हैं, तो देखे, क्या है हमारे पास, देख तो क्या given है, कि number of element of their Cartesian product is nine, and the ordered pairs, the ordered pairs, minus one, zero and zero, zero and one are two of the nine elements of A cross A, यानि कि इस Cartesian product के, nine में से, दो ordered pairs हमें दिये गए हैं, that is, हम इसको इस तरह से सोकर सकते हैं, कि जो Cartesian product है, वो ordered pairs के elements से बना हुए है, और उनके जो ordered pair में elements हैं, first or second position पे, वे दोनों ही, अब किसको belong करेंगे, A को ही belong करेंगे, है ना, यानि कि first or second दोनों ही element, so ये किसी को clear करता है, therefore, so it clear, it is clear that, A, A set में हमारे पास क्या क्या element आ गए, देखें, minus one, zero, zero and one, यानि कि minus one, zero and, number of element of A कितने हो गए, A में हमारे पास तीन element आ गए, so अब पहले हम क्या कर लेते हैं, इनका Cartesian product बना लेते हैं, और फिर उन में से वो ordered pairs अलग से निकाल देंगे, तो Cartesian product देखें क्या हो जाएगा, minus one, minus one, फिर minus one की zero के साथ, minus one, one, अब zero की इन के साथ करते तो, zero minus one, zero, zero and zero, one, and then, one को minus one के साथ, one, zero and one and one, तो यह हमारे पास Cartesian product आ गया, तो अब हमें remaining elements find out करने हैं, तो हम लिख सकते हैं, therefore, the remaining elements of a cross a, किसके एक्वल हो जाएगे, अब हमें नया set नहीं बना के दिखाना है, remaining elements बता गया, तो देखें, हमारे पास क्या क्या थे, minus one और zero, एक यह element था, और एक zero, one, zero, one गया element था, तो इनको छोड़ कर क्या क्या बच गया, minus one, one, minus one, minus one, one, zero minus one, zero, zero, minus one, यह क्या है हमारे पास, one minus one हो गया है, one minus one, one zero, and one and one, तो यह आगया हमारा answer, क्या हमारा पास,